दिल धड़क रहा ना आपका भी? वोट तो पड़ गए, इम्तिहान खत्म, अब नतीजों की बारी। 23 मई सुबह 6 बजे से लगातार आपके मोबाइल पर, UP Tak पर।
देश में किसकी सरकार बनेगी ये साफ होने में अब बस थोड़ा ही वक्त का इंतजार है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है गुजरात BJP के नेता गोवर्धन झड़फिया, साथ ही UP के सह प्रभारी रहे हैं, UP से वापस लौटे हैं गुजरात। उन्हीं से पूछते हैं कि UP में क्या लग रहा है, जो एग्जिट पोल कह रहे हैं 65 से 68 तक SEAT, आपको क्या लग रहा है?
एग्जिट पोल जो कर रहा है ना, मैंने UP का तीन महीने से दौरा किया है and I been to the remotest places. तो मेरा भी यही मानना है कि पैंसठ से सत्तर से कम नहीं रहेगी BJP उत्तर प्रदेश में। जो आकलन मीडिया का है, कई मीडिया तो कम भी बता रहे हैं, लेकिन ग्राउंड की रियलिटी से मैं कहता हूं कि जो कम बता रहे हैं ना, वो कल शाम तक सही कह देंगे।
आ, क्या लगता है कि गठबंधन का असर नहीं होगा वहां पे, जिस तरीके से आ, सपा बसपा दोनों साथ आए थे?
गठबंधन का एक वातावरण अवश्य बना था तीन महीने से पहले, क्योंकि 2014 और 17 के वोट को अगर जोड़ा जाए दोनों पार्टियों का तो इट वाज क्वाइट हाई, लेकिन इनको पता नहीं था ये दोनों चीजें जो है ना वो केमिस्ट्री नहीं है। केमिस्ट्री में सारे पार्टिकल डिसॉल्व हो जाते हैं, लेकिन इट्स अ फिजिक्स, वो अनआइडेंटिकल रहता है। इसलिए वो वोट जुड़ा इसलिए नहीं है कि दोनों की सरकारों के बीच तीस साल का तीन दशक का जो रंजिश रही नीचे कार्यकर्ताओं में, और इन्होंने जो जातीय पॉलिटिक्स किया दोनों पार्टियों ने, जातिवादी राजनीति से एक दूसरे के दुश्मन नीचे हो चुके थे। और वैसे भी ये गठबंधन के दोनों नेता पूरे लोकसभा चुनाव में बारह से ज्यादा रैलियां संयुक्त रूप से नहीं कर पाए, क्योंकि उनको यही डर था कि हमारे प्रत्याशी जीते ताकि 2022 में हमारा अस्तित्व बना रहे। तो इसलिए ये गठजोड़ जो था, एक तो तकवादी था, अपॉर्चुनिस्ट था, और दोनों पार्टियों के कार्यकर्ता की कैडर के बीच कोई समझौता नहीं था, इसलिए उसका कोई असर उत्तर प्रदेश को देखने को मिला नहीं हमें, ना उनके कार्यक्रमों में मिला। लेकिन एक बात जो मिली वो शायद चाहे शहर हो या ग्रामीण, modi साहब के नाम से लोगों में जो उत्साह था वो किसी कास्टिज्म जब जब प्रिवेल किया है तब तब सपा बसपा को फायदा हुआ है। इस बार कास्टिज्म निरस्त हो रहा है सात चौदह में, सत्रह में और उन्नीस में।
सर, क्या वजह है कि कास्टिज्म आप बोल रहे हैं कि कास्टिज्म नहीं रहा है, लोगों ने पसंद किया है modi साहब को, तो क्या मतलब वजह क्या है ऐसी कि जिसकी वजह से ये पूरा जो पिक्चर आप कह रहे हैं वो चेंज हो गया?
चेंज इसलिए हुआ कि उदाहरणतः 2014 एक आशा थी, कि देश में एक ऐसा नेतृत्व दस साल की यूपीए का गठबंधन की जो सरकार रही और स्कैम का एक हफ्ता नहीं रहा बाकी, और अन्ना का आंदोलन, इस आंदोलन ने देश में एक वातावरण पैदा किया था, देश को संभाले कौन। तो चौदह में नरेंद्र भाई आशा थे, उन्नीस का चुनाव विश्वास में बदल गया। देखिए, आशा और विश्वास, ये प्रो गवर्नमेंट वोटिंग था, क्योंकि मैंने देखा, मैं काफी ग्रामीण क्षेत्रों में जहां पहली बार बिजली पहुंची गांव में, वहां गया तो उनका जो उत्साह था, या मैं गांव ग्रामीण क्षेत्रों में घूमता था तो झोंपड़ा होगा लेकिन इज्जत घर है, शौचालय। तो ये जो दृश्य हमने देखा है, उन्होंने कास्ट बैरियर को तोड़ा है, और जो एंटी इनकम्बेंसी होना चाहिए था वो प्रो गवर्नमेंट हो गया। वैसे योगी जी के आने के बाद हमारे सात चरण के चुनाव इस बार हुए, no untoward incidents in UP. एक बहुत बड़ा अगर सफल कहा जाए तो सातों चरणों में शांतिपूर्ण मतदान होना, that also average of sixty plus. मैं मानता हूं कि modi जी के प्रति, और इस सफलता का दूसरा राज है कि अमित भाई जब वहां प्रभारी रहे, उत्तर प्रदेश में हम हवा से आते थे और हवा से चले जाते थे। उत्तर प्रदेश अब स्टेबलाइज स्टेट हो गया, क्योंकि हमारी बूथ की रचना, गठना और हमारी जो संगठन सिस्टम थी पूरे देश की, वो यूपी में ठीक से लागू हो गई। इसलिए हमारी जीत का ये भी वजह है कि हमारी बूथ मैनेजमेंट बहुत अच्छा रहा।
जिस तरीके से योगी वहां पे काम कर रहे थे, तो आपको लगता है कि योगी की भी एक सफलता उसमें कही जाएगी?
देखिए, सफलता तो योगी modi दोनों की उत्तर प्रदेश में रहेगी, लेकिन modi जी के काम, योगी जी को अभी दो साल हुए हैं, दो साल में हम जितना करना चाहते हैं वो नहीं कर पाए, लेकिन हमने रास्ता चुन लिया है। जैसे कि हम लोग बिजली दे रहे थे जब सपा की सरकार आखिर में थी सत्रह तक, छः आठ घंटा बिजली थी, दिन में मिली तो रात में नहीं। आज हम उत्तर प्रदेश में अट्ठारह घंटे दे रहे हैं और हमने जो जनरेशन का प्लान किया है इलेक्ट्रिसिटी का, by the end of two thousand twenty हम यूपी में ट्वेंटी फोर बाई सेवन, चौबीस घंटा बिजली देंगे। एक नया बदलाव था। और जहां तक कृषकों का सवाल था, बहुत सारी नाराजगी कृषकों की थी, कृषि समुदाय की। कांग्रेस ने वादे बहुत किए, लेकिन हमारी दो किस्त चुनाव के दौरान किसानों के अकाउंट में आई। हमने चौवन लाख मीट्रिक टन धान को एमएसपी से खरीदा, उन्नीस गन्ना मिलों को हमने फिर से चालू किया और तिरपन हजार करोड़, फिफ्टी थ्री थाउजेंड करोड़ दिया हमने।
प्रियंका की कहीं पे भी हवा नहीं चली फिर।
प्रियंका जी का लोगों को लगता था इट्स ए पॉलिटिकल ग्लैमर, ऐसा नहीं है प्रियंका जी पहली बार चुनाव में आई, वो बारह में भी आई, चौदह में भी आई, सत्रह में भी आई। दो लड़के निकले थे सत्रह में, ये भी गठबंधन था, युवा निकले थे, लेकिन वही गठबंधन ने 403 में से कांग्रेस को सात सीटें दिया, मतलब दो परसेंट भी नहीं। तो ये गठबंधन भी वैसा ही है कि गठबंधन का अगर उधर साढ़े सात परसेंट कांग्रेस और बाईस परसेंट सपा मिलता तो कम से कम वो डेढ़ सौ सीटें विधानसभा में ले जाते अगर वो केमिस्ट्री होती। इस बार भी ये केमिस्ट्री नहीं है, इट्स अ फिजिक्स, इसलिए गठबंधन का नीचे असर नहीं है। और modi जी के काम से लोगों में जो संतोष रहा, I think it was pro government voting.
Sir आखिरी सवाल, कितनी SEAT देते हैं UP में?
देखिए, हम तो पुराना आंकड़ा टच करना चाहते हैं। Since UP has been the traditional casteism state, इसलिए मैं थोड़ा रिजर्व हूं। अगर चल गया तो चल गया, रिकॉर्ड भी तोड़ेगा, लेकिन मैं पैंसठ से सत्तर, सेवेंटी के बीच इसलिए देख रहा हूं क्योंकि कई कई रूरल सेक्टर है, the division of votes and the method of pattern of voting, कई जगह कद्दावर नेता भी उनकी पार्टी में है, तो ऐसी कोई सीटें हो, इसलिए मेरा आकलन पैंसठ से सत्तर तक दे रहा हूं, क्योंकि मैं एग्जिगरेट नहीं करना चाहता, क्योंकि कल मैं झूठा साबित हूं। अगर मैं झूठा साबित हूं और सेवेंटी पास करे तो I will be the happiest man.
चलिए, ये थे गोवर्धन झड़फिया जिनका कहना है कि UP में BJP कम से कम पैंसठ से सत्तर के बीच में SEAT लेकर आएगी। कैमरा पर्सन उज्जवल ओझा के साथ गोपी घांगर।